जहानावा से NDA उमीदवार, जेडियू के कोटे से चंदेश्वर जी हमारे साथ हैं, सब सबस्ब्से पहले तो नीश वर्नेसें के टीम के तरफ से आपको बहुत बदाई कि आपको उमीदवार बनाए गया, क्या लगता है कि इस बार जहानावा छेत की जातिये बात की जाती जाती जो आधार होंगे उसमें आपको ठिकर देना क्या लगता है कि जेडियू में जिस तरीके से बिरोधियों के लिए जो रहनीती तैकि उसमें आपके लिए कितना मुश्किल होगा और कितना असान होगा हमको तो लगता है कि हमारे लिए कोई मुश्किल नहीं है इसलिए कि हमारे मुखवन्ती जिस तरह से बिहार में विकास का काम लेकर के चले हैं और सबका साथ सबका विकास उन्होंने किया है और उसके मुद्य पर हम चुनाव लड़ेंगे और दूसरी तरफ हम यह करना चाहेंगे कि आदनीय मुख्वंती जी जिस तरह से आगे बन रहे हैं और समाज के सबसे पिछड़ा वर्ग के लोगों को भिसाथ लेकर चलने का काम किया है इसके लिए समाज में गरीब तबका के लोग में काफी उत्सा है और सब लोग उत्साहित होकर के बोट देने का काम करेगा और हमको लगता है कि एंडिये की उमिद्वार के सामने कोई उमिद्वार वहां नहीं टिकेगा और भारी मत से हम जीत के हासिल करेंगे चुनाओ में एजिंडा क्या होगा अखिर अखिन बातों को लेके आप जाईएगा अब तो देखे चुनाओ में बुद्दा तो एकदम खुला हुआ है इंडिये की सरकार जब से है तब से आधनिये मुक्वंति जी इंडिये के पाट रहे है और इसके बाद बिहार में जो विकास हुआ है और इसके पहले 2005 के पहले जो बिहार के जो इस्थिती थी उससे पूरी जनता अभगत है और बिहार में 2005 के बाद जो सरकार बनी आधनिये मुक्वंति जी के नितित में उसके बाद का बिहार सामने दिखाई पड़ रहा है सब जगह अस्पताल है, सब जगह इसकूल है, सब जगह रोट की व्युवस्था है, हर छेत्र लोज़र की व्युवस्था है, आधनी मुपंदियी सब का साथ सब का विकास लेकर करके चल रहे हैं और यही हमारा उद्देश है कि सरकार का जो उपलब्दी है, सरकार ने जो काम किया है, उस कामों को लेकर करके हम जनता के बीच में जाएंगे ओसकी चर्चा करेंगे और उसके बदोलत हम जीत हासिल करेंगे। जहानाबाद की जनता को कुछ कहेंगे? हम जहानावाद की जनता से अपील करेंगे कि आधनिये मुखमंती जी के और आधनिये प्रधान मंती जी के जो सपना है उसको साकार करने के लिए भारत में फिर से नेंद मोद्य को प्रधान मंती बनाने के लिए आधनिये मुखमंती जी के हाथ को मजबूत करने के लिए एंड सबका साथ सबका विकास का जो मुद्दा है मुखमंतिन तीश हुमार का इंडिये के अंदर उसी मुद्दे के साथ उसी चेहरे के साथ यह चुनाव मैदान में जाएंगे हाला कि टिकट इंकवा मिल गया है और इसके साथ ही जेडिव के तरफ से यह पहले उमिद्वार होंगे जिने चंदवनशीक जी को जो टिकट मिला है यह इन क्या कहना है कि भी पक्ष का कोई भी उमिद्वार इनके आगे नहीं टिके का सवयोगी मनीश के साथ गड़ेश शमराठ नूइश फरनेशन पटना